सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, DEKH DUNIYA में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप PhonePe अकाउंट को परमानेंटली डिलीट कैसे करेंगे। तो गाइज़ अगर आप भी जानना चाहते हो कि PhonePe अकाउंट को परमानेंटली डिलीट कैसे करें तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइज़ सबसे पहले इसके लिए आपको करना क्या होगा, अपने फ़ोन में PhonePe को ओपन करना होगा। अब जैसे ही अपने फ़ोन में PhonePe ओपन करेंगे उसके बाद यहाँ पर दो तीन चीज़ें करनी है, उसके बाद आप अपने अकाउंट को डिलीट कर लीजिए। तो सबसे पहले यहाँ पर करना क्या होगा, अगर आपने जो है PhonePe से कोई भी गोल्ड या फिर सिल्वर या फिर कोई भी चीज़ यहाँ पर आपने परचेज़ करके रखी हुई या फिर कोई भी आपने इन्वेस्ट करके रखा हुआ है PhonePe में, तो वो सबसे पहले आपको सेल आउट कर देना है। उसके बाद क्या करना होगा, आपको अपनी प्रोफाइल पे क्लिक करना है। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका जो भी PhonePe वॉलेट में बैलेंस होगा वो यहाँ पर आपको जो है PhonePe से यहाँ पर ट्रांसफ़र कर देना है या फिर आपको जो उसे यूज़ कर लेना है। इसके अलावा यहाँ पर अगर आपका जो भी बैंक अकाउंट लिंक है PhonePe के साथ में, वो यहाँ पर आपको जो अनलिंक कर देना, आपको जो रिमूव कर लेना है। तो मेरा यहाँ पर जो जीरो बैलेंस है वॉलेट में और यहाँ पर मैंने बैंक अकाउंट भी रिमूव करके रखा हुआ है। अब यहाँ पर चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरह से यहाँ पर आपको जो है अपना जो PhonePe अकाउंट है उसे डिलीट करना है। तो उसके लिए सबसे पहले क्या करना होगा, ऊपर की साइड में यहाँ पर आपको क्वेश्चन मार्क दिखाई देगा, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। अब जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर करना क्या होगा, आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्रोफाइल वाला, तो यहाँ पर प्रोफाइल के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। अब जैसे ही प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे उसके बाद माई PhonePe प्रोफाइल वाला ऑप्शन होगा, तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर माई PhonePe अकाउंट डिटेल्स, तो इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। अब जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद एक तो यहाँ पर जो है डीएक्टिवेटिंग माई PhonePe अकाउंट, तो इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। अब जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद देखते हैं I want to stop using my PhonePe account permanently, हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको जो एक रीज़न देना पड़ेगा कि क्यों आप अपना PhonePe अकाउंट जो है डिलीट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर कोई भी आप रीज़न दे सकते हो। तो देख सकते हो I have another PhonePe account, ये है, मैं ये वाला जो रीज़न यहाँ पर देता हूँ इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। और उसके बाद यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो ये सभी जो चीज़ें ये बता रही है आपको पढ़ लेनी है। और आपको जो कोई भी मैंने जो आपको सर्विस बताई है या फिर कोई भी जो भी चीज़ मैंने आपको बताई है वो तीनों चीज़ आपको सबसे पहले कर लेनी है। उसके बाद एक तो यहाँ पर डीएक्टिवेट PhonePe अकाउंट, तो यहाँ पर लिखा हुआ देखने को मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। अब जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको जो है नेक्स्ट पेज में ये लेके जाएगा। तो यहाँ पर ये थोड़ा सा लोडिंग लेगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। उसके बाद आपके सामने नेक्स्ट पे आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपका जो इस नंबर से PhonePe अकाउंट रहेगा वो परमानेंटली डीएक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद फिर से यहाँ पर आप जो अकाउंट नहीं बना पाएंगे इस नंबर से, तो आपको डीएक्टिवेट करना है। तो यहाँ पर देखते हो yes I have zero balance वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर ये बता रहा है कि आपके जो बैंक अकाउंट है वो आपने रिमूव कर लिए, तो यहाँ पर देखते हो यस it is removed वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर ये बता रहा है कि आपके पास यहाँ पर ऑटो पे वाली कोई भी रिक्वेस्ट है, यहाँ पर म्यूचुअल फंड या फिर एसआईपी और किसी भी प्रकार का जो पेमेंट है वो यहाँ पर ऑटो पे वाला यहाँ पर है या फिर नहीं है वो आपको देखना है। तो यहाँ पर नो वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद देख सकते हो यहाँ पर thank you for confirming all the details, यहाँ पर आपकी जो भी डिटेल थी वो कंफर्म हो चुकी है और यहाँ पर जो है आपकी रिक्वेस्ट है, डीएक्टिवेशन की रिक्वेस्ट है वो चली गई है। और यहाँ पर जो प्लीज़ वेट थ्री डेज़, मतलब यहाँ पर तीन दिन तक आपको जो वेट करना है, उसके बाद आपकी जो रिक्वेस्ट रहेगी वो रिव्यू करके कंप्लीट कर दी जाएगी और आपका जो PhonePe अकाउंट रहेगा वो परमानेंटली जो है डिलीट कर दिया जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर आप जो अपने PhonePe अकाउंट को परमानेंटली डिलीट कर पाएंगे। तो गाइस उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।